तो दोस्तों अब हम देखते हैं कि मोबाइल में कैसे Brave Browser install करके उसे इनकम जनरेट करना है। सबसे पहले तो यहाँ प्ले स्टोर में आपको सर्च करना है बी आर ए वी ई और यहाँ पे ये लायन का आइकॉन मिल जाएगा। और ये ध्यान रखिए कि ये Brave Browser है वो ब्रेव सॉफ्टवेयर नहीं बनाया हो। ये इसकी लिंक मैं अपने यूट्यूब के वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दे दूँगा। और यहाँ पे आपको इंस्टॉल बटन पे क्लिक करना है। ये 78 एम बी की ये पूरा ब्राउज़र है, तो, तो थोड़ी देर वेट करिएगा। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि डाउनलोड ब्रेव हो चुका है, अब इंस्टॉल हो रहा है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि ये इंस्टॉल हो चुका है। अब ओपन बटन पर हम क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपको लिख के आया है welcome to Brave browser, Brave protect your privacy. ये प्राइवेसी को बचाता है और आपको रिवर्ट भी देता है। यहाँ पे आपको कंटिन्यू बटन पे क्लिक करना है। और यहाँ पे आप अगर Brave Browser डिफ़ॉल्ट सेव करना चाहे तो सेव एज डिफ़ॉल्ट कर सकते हैं, वरना नोट नाउ पे क्लिक कर सकते हैं। और यहाँ पे ये पहले Brave Browser है वो आपकी प्राइवेसी प्रोटेक्ट करेगा, तो वो आपको रिपोर्ट चाहिए तो येस कर सकते हैं, टर्न ऑन प्राइवेसी रिपोर्ट। आपको डेटा और बैटरी भी बचाएगा। डेटा क्यों बचाएगा कि एड में जो डेटा आ रहा होगा वो बचेगा, उसका भी रिपोर्ट आपको दिखाएगा कि कितना डेटा बचाया और कितनी बैटरी बचाई। उसके बाद नेक्स्ट पर के जो वेबसाइट होगी उसमें एड नहीं होगी, तो ये वेबसाइट है वो फास्ट लोड होगी, तो ये वेबसाइट को फास्ट लोड भी करता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अभी तो मैंने ओपन किया है और यहाँ पे ये वेबसाइट और यहाँ पे ये ट्रैकर, उनका जब जैसे यूज़ करेंगे वैसे आपको पूरा रिपोर्ट मिलता जाएगा। इसको हम कैंसिल कर देते हैं। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि ऐसा आपका गूगल क्रोम जैसा ही लेआउट है और यहाँ पे तीन ट्रायंगल जैसा है, वहाँ पे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको रिवर्ड अर्न करना है, earn token and give back. तो यहाँ पे इसका क्विक टूर करते हैं। तो सबसे पहले तो क्या है कि ये पब यहाँ पे तीन ट्रायंगल है, उसका मतलब है पब्लिशर, you and adviser, तीनों की प्राइवेसी बनी रहेगी और ये ऐसे Brave Browser काम करेगा। अब दूसरा है आपको ऐड देखने की मिलेगी। गूगल के गूगल क्रोम में जितनी ऐड है उतनी मिले, इतनी ऐड नहीं देखने को मिलेगी, बहुत ही कम ऐड देखने को मिले। ये भी ऐड होगी वो पर्सनलाइज ऐड नहीं होगी, आप जैसे सर्च करते हैं वैसे। तो यहाँ पे ये एक अच्छा ऑप्शन है। उसके बाद आपको रिवर्ड मिलेगा और यहाँ पे आपको अगर आप देना चाहे तो इसको क्रिएटरों को आप वापस भी दे सकते हैं एज अ टिप के टिप के ज़रिए, और यहाँ पे इसको विड्रॉ भी कर सकते हैं। तो इसको ऑन कैसे करना है, सबसे पहले तो यहाँ पे सेटिंग पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे आपका क्रोम रिवर्ड का एक वेबसाइट खुल जाएगा और यहाँ पे एड को हमें ऑन रखना है। और यहाँ पे आप कंट्रीब्यूट करना नहीं चाहते तो ये ऑफ रख सकते हैं। और यहाँ पे बाकी ऑप्शन आप यहाँ पे हमने इंस्टॉल कर दिया है इसलिए कुछ ऑप्शन नहीं है। आप कहेंगे तो हम कैसे बाकी के ये Brave Browser के कैसे वॉलेट बनाना है, कैसे केवाईसी करनी है, कैसे अपने किसी भी बैंक में लेना है वो भी हम बताएंगे। यहाँ पे वेरीफाई वॉलेट है तो हमें वॉलेट बनाना है, तो यहाँ पे हमें अप होल्ड का अकाउंट होना चाहिए। तो यहाँ पे क्लिक टू लॉगिन पे हम क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे आपको अपहोल्ड का अकाउंट बना लेना है। अगर आपके पास अकाउंट नहीं है तो पूरा वीडियो एक दूसरे वीडियो में बताऊंगा कि अपहोल्ड में कैसे अकाउंट बनाते हैं, कैसे केवाईसी करते हैं। तो यहाँ पे मेरा अकाउंट है तो मैं यहाँ पे लॉगिन हो जाता हूँ और आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि वॉलेट यहाँ पे वेरीफाई हो चुका है। यहाँ पे ये आइकन पे देख सकते हैं। और यहाँ पे जैसे जैसे आप सर्च करेंगे, जैसे यूज़ करेंगे, वैसे आपके यहाँ पे जो बेट टोकन है वो उसके प्राइस बढ़ते जाएंगे और उसके इक्विवेलेंट आप डॉलर का भी प्राइस देख सकते हैं। तो थैंक यू दोस्त, फिर मिलते हैं नए एक मज़ेदार वीडियो के साथ। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा, आपको ये वीडियो कुछ वैल्यू किया है आपकी लाइफ में, तो इसको लाइक करना मत भूलिएगा।